हेलो गाइज वेलकम इन वाई जी येस टेगनिकल आज मैं आपको बताऊंगा कि कस्टम केरनल होता क्या है उसका यूज क्या है और कस्टम केरनल इंस्टॉल कैसी किया जा सकता है तो चलिए शूरू करते हैं जाइज और एक बात और आप कीरनल ऑडिटर जो है वह प्ले स्टॉर पर मिलता है उस यूज को यूज़ करके और आप आपने हिसाब से केरनल एडिट कर सकते हैं तो Kernel होता क्या है? Kernel means आपके hardware और software के बीच में जो connection चोड़ता है उसी को Kernel कहते है यह मतलAw ses को standard, diviner to Arc को hardware है और दूसेरी तरप आपका software है उन दोनों का ताल में लगा के आपका mobile जो चलाता है उसी को Kernel कहते है Kernel जो होता है हो आपने system का hard होता है तो custom kernel का use क्या है आप custom kernel use करके आपने mobile का जो processing speed हो बढ़ा सकते हैं और आपके mobile का charging का speed हो भी बढ़ा सकते हैं इसके ही साथ आपका जो battery backup है वो भी आप बढ़ा सकते हैं तो यह use है custom kernel का तो अब हम देखेंगे custom kernel को install कैसे किया जा सकता है कस्टम kernel आपके मैं तो कुलपैट डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ तो मेरे पास एक कस्टम kernel है जीरो एडिशन जो अभी अभी नया custom kernel आया है अभी तो मैं मार्शमेलो का जो तो ओरिजिनल kernel है वही यूज़ कर रहा हूँ आप यहां देख सकते हैं थ्री पॉइंट थ्री पॉइंट एटिम पॉइंट नैंटी नहीं जो करने लो मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ तो अब मैं देखाऊंगा custom kernel उसके लिए आपके पास TWRP और mode होना चाहिए तो पहले मैं मोबाइल शट्डाउन करता हूँ तो अब मैंने पावर आप कर देया पावर आप कर देने के बाद आपको अपने मोबाइल की जो TWRP को रहे है वह उपन करनी है तो मैं उपन करता हूँ तो यहां आप देख सकते रीकोवरी मोड लिका है रीकोवरी मोड मेरे मोबाइल की तो वह इस तरह ओपन होती है TWRP रीकोवरी तो पर विदाउट वाइप इनितिंग आपको डायरेट इंस्टॉल पर क्लिक करना है सिलेट स्टोरेज मैंने तो माइक्रो एस्डी काड में करें तो मैं माइक्रो एस्टी काड चूच करूँगा और यहां स्टोरेज करूँगा युईस ब्योटिज को पर क्लिक करूँगा और यहां आप देख सकते हैं यहां देख सकते हैं यहां मैरा जीरो एडिशन केडनल है, आप देख सकते हैं जूम करता हूँ अब आप देख सकते हैं Zero Addition केडनल तो आपको इसको स्लिट करना है और Direct Swipe To Confirm फलेश कर देना है देख सकते हैं यह Complete हो गया है अब आप Direct Reboot System कर देना है अब आप ओपन हो गया है और अब मैं आपको सेटिंग में जाके दिखाऊंगा यहाँ पर आप देख सकते हैं 3.18.190 एडिशन अब यह मैंने केरनल चेंज कर दिया है तो इस तरह से केरनल इंस्टॉल करते हैं तो थैंक्स फॉर वाचिंग मैं वीडियो और प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल गाइज आवर एक आपके लिए एक नोटे अगर आपने गलती से कोई दुसरा केरनल यूज किया तो आपका मोबैल ब्रीक हो जाएगा इसलिए आपके मोबैल के हिसाब से ही केरनल आप यूज किजे और फ्लैश किजे और थैंक्स फॉर वाचिंग मैं वीडियो